चलिए, तो आज PM CARES Fund के बारे में हम डिस्कस करेंगे। काफ़ी कंट्रोवर्शियल टॉपिक बन चुका है, बहुत बार इसके ऊपर क्वेश्चंस जो हैं वो रेज किए जा रहे थे कि इसको बनाया क्यों गया, तो इसी वजह से हम इसको यहाँ पे डिस्कस करने जा रहे हैं। इसका जो एक आर्टिकल था वो भी इंडियन एक्सप्रेस में अपीयर किया था, तो चलते हैं इसके बारे में पढ़ते हैं। क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट होता है आपके प्रीलिम्स के लिए नहीं है, मेंस के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और साथ में ही इंटरव्यू के लिए और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब हम यहाँ पे देख लेते हैं एक बार। देखिए, जो पीएम ने स्टेटमेंट दिया उसको पढ़ते हैं और उससे काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट हमें मिलेंगे। PM CARES Fund is aimed at strengthening the fight against COVID nineteen. तो आपने देख लिया कोविड नाइन्टीन के लिए बनाया गया है। It will further availability of quality treatment and encourage research on ways to beat corona virus. तो अगेन कोरोना वायरस के अंदर ट्रीटमेंट को, क्वालिटी ट्रीटमेंट को लाने के लिए और साथ में रिसर्च को लाने के लिए इसको बनाया गया है। I urge upon people for all walks of life to contribute to PM CARES. Together let's solve challenge to the present and protect the future. तो यहाँ पे लोगों से गुहार लगाई जा रही है, लोगों को यहाँ पे रिक्वेस्ट किया जा रहा है कि आप PM CARES Fund के अंदर कंट्रीब्यूट करें। तो बेसिकली प्राइवेट कंट्रीब्यूशन जो है उसका एलिमेंट जो है इस पर्टिकुलर फंड के अंदर है और बनाया किस लिए गया है, कोविड नाइन्टीन की स्पेसिफिक सिचुएशन के लिए। चलिए इसके बारे में और चीज़ें देखते हैं। यहाँ पर क्वेश्चंस रेज करे गए कि देखिए ऑलरेडी आपके पास एनडीआरएफ है, नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फंड, तो इसको बनाने की क्या जरूरत है। तो सेंटर ने इसे डिफेंड करते हुए कहा है, देखिए एनडीआरएफ का जो पर्पस है वो ठीक है डिजास्टर को मैनेज करने के लिए, बट यहाँ पे हमने स्पेसिफिकली कोविड नाइन्टीन के लिए इसे बनाया है और इसके अंदर हम प्राइवेट डोनेशन जो है वो भी एक्सेप्ट कर रहे हैं। अब होता क्या है, देखिए एनडीआरएफ के अंदर जो है बजटरी प्रोविजन से पैसा लगाया जाता है और इसके अंदर प्राइवेट कॉन्ट्रीब्यूशन जो है वो एक्सेप्ट नहीं किया जाता। इसी से रिगार्डिंग सेक्शन 46 के अंदर इसे मेंटेन किया जाता है, बनाया जाता है और इसके अंदर सेंटर जो है वो एनडीआरएफ को बजटरी प्रोविजन बनाता है और सेंटर प्लस स्टेट जो है वो स्टेट के लिए स्टेट डिजास्टर रिस्पॉन्स फंड के लिए बजटरी प्रोविजन बनाते हैं और इसमें प्राइवेट कंट्रीब्यूशन का एलिमेंट नहीं होता है, जैसे कि अभी हमने किस केस में देखा, PM CARES Fund के केस में देखा, क्योंकि यहाँ पे लोगों से ही रिक्वेस्ट करी जा रही है, लोगों से अपील करी जा रही है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा पैसा जो है इसके अंदर कंट्रीब्यूट करिए। तो सेंटर ने अपने स्टांस को डिफेंड करते हुए ये कुछ पॉइंट्स दिए। फिर बात होती है फंड्स फॉर रिलीफ वर्क। तो यहाँ पे वॉलंटरी डोनेशन जो है उसका एलिमेंट है, ये हम पढ़ ही चुके हैं। और गवर्नमेंट ने ये भी कहा है कि देखिए आपके पास स्टैट्यूटरी फंड है। अब स्टैट्यूटरी फंड कौन सा है, NDRF and SDRF. But just because किसी भी कंट्री के पास स्टैट्यूटरी फंड है, इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि वो कोई दूसरा फंड जो है वो क्रिएट नहीं कर सकती। सो गवर्नमेंट की जो स्टेटमेंट है वो है कि mere existence of statutory fund would not prohibit creation of a different fund, जैसे कि PM CARES Fund. तो यहाँ पे जस्ट because NDRF है, इसका मतलब ये नहीं है कि कोई स्पेसिफिक सिचुएशन एक्सीडेंसी अराइज होती है तो हम कोई नया फंड क्रिएट नहीं कर सकते, ठीक है। तो यहाँ पे फिर जिसने पीएल फाइल करी उसने एक चीज़ और भी कही कि क्यों ना PM CARES Fund के पैसे को एनडीआरएफ में ट्रांसफर कर दिया जाए। तो ऑफकोर्स यहाँ पर भी इस चीज़ को डिफेंड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे गवर्नमेंट ने जो स्टेटमेंट दी बिल्कुल इसको ध्यान से पढ़िएगा। स्टेटमेंट कहती है it is neither maintainable on merits nor is otherwise maintainable under article 32 as all the funds other than the fund stipulated in section 46 of DM Act. तो सेक्शन 46 ऑफ डीएम एक्ट 2005 के अंदर जो एनडीआरएफ S D R F funds होते हैं और आर्टिकल 32 के अंदर जो दूसरे फंड्स होते हैं ये वहाँ पे कहीं इनमें से, इन कैटेगरी में से कहीं पे भी फॉल नहीं करता है। It is a different distinct created separately under separate provision. तो ये बिल्कुल अपने ही तरीके का एक यूनिक फंड है, इसी वजह से इसका जो पैसा है एनडीआरएफ के अंदर ट्रांसफर नहीं किया जा सकता। यहाँ पर भी ये बात करी गई है। अब बात करते हैं नेशनल प्लान की। तो यहाँ पे पीआईएल जिसने फाइल करी उसने ये भी कहा कि आपने कोरोना वायरस जैसी चीज़ को कि आप अगर ऐसी कोई एक्सीडेंसी सिचुएशन अराइज होती है तो आप क्या स्टेप्स लेंगे, तो आपने ये चीज़ अपने नेशनल प्लान में क्यों नहीं डाली। तो गवर्नमेंट का यहाँ पे स्टैंड था कि देखिए ये जो नेशनल प्लान है हमने इसमें इस तरीके की चीज़ें, अगर इस तरह की कोई भी एक पेंडेमिक सिचुएशन क्रिएट होती है इसके बारे में हमने पूरे प्रोविजन बना रखे हैं, लेकिन अगर आप ये एक्सपेक्ट करते हैं कि डे टू डे मैनेजमेंट हम कैसे करेंगे तो डेफिनेटली ये किसी भी नेशनल प्लान में इंट्रोड्यूस करना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। तो यहाँ पे जो पीआईएल फाइल करी गई गवर्नमेंट के अगेंस्ट में उसको बिल्कुल अच्छे से काउंटर किया है गवर्नमेंट ने, और यहाँ पर ये सारे पॉइंट्स आप मेन्स के अंदर लिख सकते हैं और इवन आपका जो ओपिनियन होगा इंटरव्यू के अंदर वहाँ पे भी एक स्ट्रॉन्ग स्टांस जो है अपना बना सकते हैं। तो PM CARES Fund से एनडीआरएफ में पैसा नहीं डाला जाएगा because PM CARES Fund अपने आप में एक यूनिक सा एक फंड है। यूज़ कहाँ किया जाएगा, वॉलंटरी डोनेशन, इसके अंदर प्राइवेट कंट्रीब्यूशन लेकर इसको एक स्पेसिफिक रीजन के लिए बनाया गया, ये भी ध्यान रखिएगा। एनडीआरएफ एसडीआरएफ अलग है क्योंकि वहाँ पे बजटरी प्रोविजन से उसे बनाया जाता है, प्राइवेट कंट्रीब्यूशन एक्सेप्ट नहीं किया जाता। ऑन the contrary यहाँ पर कोविड नाइन्टीन एक स्पेसिफिक रीजन के लिए इसे बनाया गया और यहाँ पे जनता से गुहार करी गई है, अपील करी गई है कि आप इसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा पैसा जो है वो कॉन्ट्रीब्यूट करिए। Thanks for watching this video, have a nice day.